Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में बात करेंगे महत्वपूर्ण दिवस और थीम नवंबर माह के, जो important days और themes है नवंबर के, ये वीडियो उसके बारे में है। current affairs का ये वीडियो है। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। किसी भी एग्ज़ाम में दिवस, डेज और थीम से एक दो क्वेश्चंस ज़रूर रहते हैं। और आप बाकी के वीडियोस भी प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखें जो रिसेंटली अपलोड किए गए हैं, और बाकी के वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। Important days and themes November, तो दिवस और थीम विषय नवंबर 2021। सबसे पहले बात करेंगे एक नवंबर को क्या ऑब्जर्व किया जाता है, वर्ल्ड वीगन डे, विश्व शाकाहार दिवस। देखिए वीगन जो होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है वेजिटेरियन से। वीगन वो चीज़ कहा जाता है जो किसी भी तरीके के एनिमल प्रोडक्ट्स का कंजम्पशन नहीं करते हैं, लाइक इवन डेयरी प्रोडक्ट्स हो गया, milk, cheese, curd, not even honey, और किसी भी तरीके से उस चीज़ का इस्तेमाल नहीं करते हैं कोई भी एनिमल प्रोडक्ट का। They totally don't use any animal product. तो वो होते हैं प्योर, जो वेजिटेरियन का जो अलग होता है वो कहला कहा जाता है वीगन। तो वीगन विश्व शाकाहार दिवस एक नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। दो नवंबर को होता है, हुआ इस बार आयुर्वेदा डे, आयुर्वेद दिवस। देखिए होता नहीं है, इस बार ऑब्जर्व किया गया। ये छठा एनिवर्सरी था जो आयुर्वेद दिवस का। जनरली आयुर्वेद दिवस होता है साल में जो धनतेरस त्यौहार होता है, धन त्रयोदशी, उस दिन जो धनवंतरी, जो लॉर्ड धनवंतरी को समर्पित है धन धनतेरस, उस दिन ऑब्जर्व किया जाता है आयुर्वेद दिवस। तो god of medicine and Ayurveda. तो आयुर्वेद डे, आयुर्वेद दिवस का छठा एनिवर्सरी था। ये ऑब्जर्व किया जाता है आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा, आयुष मंत्रालय उसके द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है आयुर्वेद दिवस। और थीम क्या था? आयुर्वेदा फॉर पोषण। और आयुष मिनिस्टर कौन है? सर्बानंद सोनोवाल, जो पहले असम के मुख्यमंत्री थे। तीन नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल वन हेल्थ डे, तो छठा अंतर्राष्ट्रीय एक स्वास्थ्य दिवस, वन हेल्थ डे। तो ये था इसका छठा एडिशन। पाँच नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस ऑब्जर्व किया जाता है यूएनडीडीआर, जो कि है United Nations Office for Disaster Risk Reduction, जिसका हेडक्वार्टर है जिनीवा में। और थीम क्या था? स्ट्रेंथनिंग डिजास्टर रिस्क। थीम था इसका strengthening disaster risk. International stress awareness week, तो अंतर्राष्ट्रीय तनाव जागरूकता सप्ताह, ये ऑब्जर्व किया गया दो से छः नवंबर के बीच में। सात नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कैंसर डे, जो ग्लोबल वर्ल्ड कैंसर डे, वो कब ऑब्जर्व किया जाता है? Please write in comment box. तो सात नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है national cancer awareness day.
आठ नवंबर को होता है अंतर्राष्ट्रीय रेडियोलॉजी दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ रेडियोलॉजी। नौ नवंबर को होता है नेशनल लीगल सर्विस डे यानी राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस। दस नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है world science day for peace and development, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस, जिसका थीम था building climate ready communities, building climate ready communities. ग्यारह नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है नेशनल एजुकेशन डे, इंपॉर्टेंट है ये, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, education day on the birth anniversary of Maulana Abul Kalam Azad, जो कि पहले शिक्षा मंत्री थे आज़ाद भारत के, इंटरनेशनल मतलब सॉरी इंडिपेंडेंट इंडिया के फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर थे। इन्हें भारत रत्न भी दिया गया था सन उन्नीस सौ बयानवे में, 1992 पोस्थुमसली मरणोपरांत इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया था। बारह नवंबर को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे, लोक सेवा प्रसारण दिवस। ये इसलिए ऑब्जर्व किया जाता है क्योंकि इसी दिन उन्नीस सौ सैंतालीस को ऑल इंडिया रेडियो को महात्मा गांधी ने एड्रेस किया था, बारह नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। फिर आता है दूसरा है बारह नवंबर को विश्व न्यूमोनिया दिवस, वर्ल्ड न्यूमोनिया डे। चौदह नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, विश्व मधुमेह दिवस। इसका थीम था एक्सेस टू डायबिटीज़ केयर और किसके द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है? इंटरनेशनल डायबिटीज़ फाउंडेशन, जिसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। चौदह नवंबर को जो दूसरा डे है नेशनल चिल्ड्रंस डे, बाल दिवस, जो कि बर्थ एनिवर्सरी ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इस बार का जो था 2021 का वन थर्टी सेकेंड, एक सौ बत्तीसवां एनिवर्सरी था जवाहरलाल नेहरू का, one thirty second anniversary of Jawaharlal Nehru. पंद्रह नवंबर को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? World day for remembrance for road traffic and victims. तो विश्व दिवस सड़क यातायात पीड़ितों के लिए, इसका थीम था फर्स्ट रेस्पॉन्डर्स, फर्स्ट रेस्पॉन्डर्स। और फिर जो दूसरा था पंद्रह नवंबर को, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बार जो ऑब्जर्व किया गया जनजातीय गौरव दिवस यानी tribal pride day, tribal pride day ये ऑब्जर्व किया गया for the birth anniversary of Birsa Munda. Jharkhand के लोग इनसे अवेयर हैं, बिरसा मुंडा जो ट्राइबल लीडर एंड फाइटर थे बिरसा मुंडा, तो उनके बर्थ एनिवर्सरी पे ये पहली बार केंद्र सरकार ने डिसीजन लिया, ये ऑब्जर्व किया जाएगा हर साल पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस, ट्राइबल प्राइड डे। और इसी दिन प्रधानमंत्री मोदी ने पार्टिसिपेट किया जनजातीय गौरव दिवस महासभा जो कि भोपाल में ऑर्गेनाइज हुआ था। और आपको बताना है उसी दिन जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है मध्य प्रदेश भोपाल में, उसका नाम बदलकर क्या किया गया? हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया? ये भी उसी दिन डिसीजन लिया गया ऑफिशियली ट्राइबल प्राइड डे के दिन।
सोलह नवंबर को क्या होता है? इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस, सहिष्णुता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। दूसरा है नेशनल प्रेस डे, राष्ट्रीय प्रेस दिवस ऑब्जर्व किया जाता है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया। और तीसरा है सोलह नवंबर को पहली बार ऑब्जर्व किया गया first audit day by CAG, comptroller and auditor general, comptroller and auditor general. सत्रह नवंबर को इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे, अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस। और दूसरा था नेशनल एपिलेप्सी डे, राष्ट्रीय मिर्गी दिवस। तो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है ये एपिलेप्सी, तो ये दोनों सत्रह नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। अठारह नवंबर को नेचुरोपैथी, ये भी आयुष मंत्रालय के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है, प्राकृतिक चिकित्सा दिवस। थीम था पोषण आहार एंड रोग मुक्त भारत। दूसरा है world anti microbial awareness week, विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह, अठारह से चौबीस नवंबर के बीच ऑब्जर्व किया जाता है। इसका थीम था united to preserve anti microbials. फिर तीसरा आता है अठारह नवंबर को जो होता है वर्ल्ड फिलोसफी डे, विश्व दर्शन शास्त्र दिवस। ये ऑब्जर्व किया जाता है हर साल थर्ड थर्सडे ऑफ नवंबर, यानी नवंबर के तीसरे गुरुवार को। तो इस बार ये ऑब्जर्व किया गया अठारह नवंबर को। तो अठारह नवंबर को विश्व दर्शन शास्त्र यानी फिलोसफी डे ऑब्जर्व किया जाता है। उन्नीस नवंबर को world toilet day, very important, विश्व शौचालय दिवस, जिसका थीम था वैल्यूइंग टॉयलेट्स। और जो दूसरा था उन्नीस नवंबर को, उन्नीस नवंबर को तीन इंपॉर्टेंट डे हैं, सभी इंपॉर्टेंट हैं आप कह सकते हैं। दूसरा है वर्ल्ड वुमेन्स एंटरप्रेन्योरशिप डे, महिला उद्यमिता दिवस। और तीसरा है इंटरनेशनल मेंस डे, अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस, जिसका थीम था better relations between men and women. तो उन्नीस नवंबर को तीन day, toilet day, entrepreneurship, women entrepreneurship day और तीसरा इंटरनेशनल मेंस डे। बीस नवंबर को वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे। अब देखिए नेशनल चिल्ड्रंस डे जो होता है बाल दिवस, वो चौदह नवंबर, लेकिन वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे ये बीस नवंबर को, विश्व बाल दिवस, जिसका थीम था a better future for every child. दूसरा है आवास दिवस, प्रधानमंत्री आवास योजना के पाँच वर्ष पूरे होने पे इससे ऑब्जर्व किया जाता है आवास दिवस जो, और आवास वीक होता है सोलह से बाईस नवंबर के बीच। इक्कीस नवंबर को वर्ल्ड टेलीविज़न डे, विश्व टेलीविज़न दिवस। और दूसरा वर्ल्ड फिशरीज डे। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है हु इन्वेंटेड टेलीविज़न, टेलीविज़न के आविष्कारक कौन है। तो वर्ल्ड टेलीविज़न डे इक्कीस नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। बाईस नवंबर seventy second NCC national cadet corps NCC raising day, बहत्तरवां एनसीसी स्थापना दिवस बाईस नवंबर को।
उसके बाद देखते हैं नेशनल न्यूबॉर्न वीक, राष्ट्रीय नवजात सप्ताह 15 से 21 नवंबर। नेशनल फार्मेसी वीक यानी राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह 16 से 22 नवंबर, जिसका थीम था फार्मासिस्ट फ्रंटलाइन हेल्थ प्रोफेशनल्स। फिर बात करते हैं एविएशन सेफ्टी अवेयरनेस वीक, विमान सुरक्षा जागरूकता सप्ताह 23 से 27 नवंबर। उसके बाद बात करते हैं वर्ल्ड हेरिटेज वीक, विश्व धरोहर सप्ताह 19 से 25 नवंबर। नवंबर 25 को होता है international day for elimination of violence against women, तो महिलाओं के जो खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। इसका थीम था orange the world end violence against women now. फिर बात करते हैं 26 नवंबर नेशनल मिल्क डे, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस। ये हुआ इस बार तो मिल्क डे मनाया जाता है birth anniversary of doctor Verghese Kurien, जो कि फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन है, श्वेत क्रांति, तो father of white revolution doctor Verghese Kurien, तो उनका इस बार सौवीं मतलब हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी था। तो इस बार जो राष्ट्र मतलब नेशनल मिल्क डे 2021 का जो था on his hundred birth anniversary of doctor Verghese Kurien. और इसी इसी के साथ साथ पहली बार नेशनल गोपाल रत्न अवार्ड शुरू किया गया, national Gopal Ratna awards by ministry of animal and husbandry dairy, जो कि उसके मंत्री हैं Purushottam Rupala. Purushottam Rupala, ministry of animal husbandry and dairy. 26 नवंबर को जो दूसरा है वो वेरी इंपॉर्टेंट, बहत्तरवां संविधान दिवस इस बार का सेवेंटी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन डे था। तो इसी दिन भारत का संविधान अडॉप्ट किया गया था बाय कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली 1949, उन्नीस सौ उनचास को। 27 नवंबर को नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे, राष्ट्रीय अंगदान दिवस। 29 नवंबर को international day of solidarity with Palestinian people, 29 नवंबर को international day of solidarity with Palestinian people. 30 नवंबर को United Nations day of remembrance for all victims of chemical warfare, यानी रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए यादगार दिवस 30 नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर देख लेते हैं और भी कुछ है। वर्ल्ड टाउन प्लानिंग डे यानी वर्ल्ड अर्बनिज्म डे 8 नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। International week of science and peace 2021 ये 8 से 14 नवंबर के बीच हुआ। World quality day second Thursday of November यानी इस बार हुआ 11 नवंबर को। वर्ल्ड काइंडनेस डे 13 नवंबर को ऑब्जर्व किया गया। कम्युनल हारमोनी वीक, कौमी एकता दिवस सॉरी सप्ताह 19 से 25 नवंबर, तो communal harmony week 19 to 25 November. तो ये था नवंबर के दिवस और थीम, डेज और themes का वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक एंड जो मैंने सवाल पूछे आप उसके जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। So thank you very much for watching the video. Thank you.